बिहार के मुख मंत्री नितिस कुमार लगता दूसरी दिन पटना की सरकों पे निकले हैं आपको बता दू कि कल भी वो राजधानी पटना की सरकों पे निकले थे और कुरोना महामारी का जो केसेज हैं जो देत रेशियों इन सभी चीजों को लेके अस्पतालों में भ्रहमन कि है और देख हैं किस तरीके से पट्टा को रीडवलव किया जाए कहां जो जगह है उससे फुल्फील करके अच्छे एक mult 1 बना जाएencia था कि आगा जो पट्टा है वो स्वें कशा सिठी के रूप में कंवर्ट हो सके स्विर्ट सिटी के जो तमाम जो जड़ते हैं उसके लिए राजधानी पटना में बिहार के मुख मंत्रिन नितिस कुमार ब्रावन कर रहे हैं और अब ही जीपियो गुलंबर के पास है और तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से जो भावन निवान के जो अधिकारी है वो नितिस कुमार को बता रहे हैं समझा रहे हैं कि किस तरीके से क्या कुछ यहाँ पर बन सकता है तस्वीर देख सकते हैं यह तस्वीर है यहाँ पर कचड़ा डंप किया जाता था हाला कि अब इस पर रिडेवलप्ट किया जा रहा है और कॉंप्लेक्स बनाने की बात कही जा पठना राज़धानी पठनागी सर्कों पर हैं रीडवरप्मेंट की बातें हो रही है और किस तरीके से पठना उर बहतर बना जाए उन सबी कि इस कि एरिया में तो अ乾ते जाते हैं उनके वाहनों के लिए और कई प्रकार की समस्याएं होती और ये पूरा का पूरा इलाका खाली था यहां पर अच्छा बिल्डिंग बनाना है और ठीक डंग से ताकि लोग आने जाने वाले उनको भी सुधा हो उनके गाड़ी की पार्किंग की विवस्ता हो जाए और आप साम जानाधी का भी प्रबंध उपर कर दीजिए नास्ता का इस तरह का भी कर दीजिए तो वो सकता है तो इसके बारे में हम लोगों ने बैठ करके रिव्यू मीटिंग की थी और वही इन लोगों ने तयार किया तो यह बात हो गई थी किसाइट पर फिर चलके देख लेंगे त पर बनेगा तो वो जो एरिया है आपके खाली देख रहे हैं किनारे में उन सब जगों पर बहुत अच्छा बिल्वी बनेगा है कई तरह के इस्टिशूस भी होंगे कई तरह की चीजह होंगी या जो लोग भी कोई व्याबार करते हैं उनके लिए भी सुगदा हो सकती है त तो हमने देखा कि भीड़ जाता नहीं है हम सीधे जा रहे थे और ताना पूसाइट में वही सब देख करके हम आये हैं लेकिन हमको थोड़ा कुछ लोग लगते थे कि मास्क नहीं पहने रहते हैं हाला कि जिनकी नजर पढ़ती थे उनको वह से इसाया करते थे लेकिन हमने देखा कि भाई लगी है और सब लोगों को इसके लिए प्रेइद करी तुकि बहुत ज़रूरी है अभी हम लोगों ने लॉक्ताउं खतम किया है और अगर इस परिस्थिति में जिस तरह से हम लोगों ने नाइट कर फिव और अन्य चीजों का दिन भर के लिए लिए देखेंगे कि अब इसके बाद भी जो आगे करेंगे तो उसके लिए भी देखना बहुत ज़रूरी है और हर जगह के लोगों से बातचीत होती है डीम्स वगरा सब भी पोर्ट जितने हैं फिर डिटेल डिसकुसन होता है उसके बाद पय होता है कि भाई क्या करना चाहिए अब भी तो हम लोगों ने किया देखें लॉक्डाउन का बहुत फाइदा हुआ है अब हमको पूरा भरोसा है कि लॉक्डाउन को तो समाप किया है लेकिन कई तरह की विवस्था कर रहे हैं लोगों के लिए और कई तरह के लिमिटेशन भी किये गए हैं इसको देखते कि हान रखना जूरे से देख लिए और आज चुकी कहा कि भई सुवह में ही हम लोग आठ बजे निकल करके दो जगा देख लेंगे उन्हों को फाइनलाइज करना और काम सुरू करना तो अब इसी बीच में जब लॉक्डाउन का पीरियर्ट था तो हमको प्रिजेंटेशन क के लिखने यह हुए थे तो इस बात हो गए थी अगर फेतम होगा तो चल कि देखने आ गाह अब इसक्कने पी सबकां की भी तो हजो लाइब भिहार यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बूक पर लाइक जरूर करें